Good morning viewers, welcome to back my YouTube channel. पहला यूजफुल टिप मेरा बेलन से जुड़ा हुआ है। देखिए, इस बेलन का हम यूज़ करते हैं पर ये बहुत बार ना गीली होती है। अभी के मानसून सीजन में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, जब हम इसे रोटी बनाते हैं तो रोटी ना इस पर चिपक जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बेलन है एक तरफ से जली हुई है। तो कभी भी बेलन को गैस के ऊपर डायरेक्ट नहीं सेके या डायरेक्ट ना सुखाए। अगर गलती से ये रह गई ना कुछ सेकंड के लिए भी ये जल जाएगी। जब भी आप खाना वगैरह बनाते हो साइड में इस तरीके से बस रख दीजिएगा, बीच बीच में पलटते रहिएगा, आराम से ये सूख जाती है। तो बेलन सुखाने का ये सबसे आसान ट्रिक है, ठीक है। गैस की आंच में मत पकाइएगा। जैसे कि आप देख सकते हो मेरी बेलन ना एक तरफ से जल चुकी है, बस इस तरीके से रख दीजिएगा। आप दाल बनाते हैं, चावल बनाते हैं या सब्जी वगैरह बनाते हैं तो साइड में बेलन धोने के बाद इस तरीके से रखने से ये आराम से सूख जाया करती है। अगला इस फल हैक मेरा आलू की सूखी सब्जी से जुड़ा हुआ है। देखिए, जब भी हम कहीं बाहर वगैरह जाते हैं ना तो आलू की सब्जी बहुत अच्छी होती है, ये कई दिनों तक चल जाती है, ख़राब बिल्कुल नहीं होती है। तो यहाँ पर जो आलू की सब्जी मैं बना रही हूँ, आलू को कट किया है, तेल में इसे फ्राई किया है, पर अभी ना इसमें राई जीरा डालना बाकी है। तो देखिए, अलग से तड़का लगाने की बजाय आप ये वाला छोटा सा हैक यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी जगह बना लीजिएगा, इसके बीच में आप यहाँ पर जीरे को डाल सकते हैं। गलती से सही अगर ऐसा होता है कि राई जीरा हम नहीं डाल पाए हैं या ऊपर से हमें तड़का लगाना है तो आलू की सब्जी में आप ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी सब्जी का तो मैं नहीं कह सकती, पर ये जो आलू की सब्जी होती है ना इसमें आप कर सकते हैं। तो ये सूखे आलू की ही सब्जी है, जैसे नॉर्मली हम आलू फ्राई करते हैं ये वही वाली सब्जी है। अब यहाँ पर मैं आपको राई भी डाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए, राई ना तड़कना भी स्टार्ट हो गई है। तो मुझे तो ये बहुत आसान सा तरीका लगता है, एक बार आप भी यूज़ करके देखिएगा। अगर गलती से अगर सूखी सब्जी में आप राई जीरा तड़काना भूल गए हैं तो आप ऊपर से ना इस तरीके से डाल सकते हैं। छोटा सा हैक है, यूज़ करके देखिएगा। चलिए देख लेते हैं आज का एक और यूज़फुल हैक। देखिए, पराठा ना हर कोई खाना पसंद करता है, पर पराठे बनाने के आप कितने तरीके जानते हैं। देखिए, आज मैं लच्छा पराठा बनाने के तीन तरीके आपको बताऊंगी। तीनों में से जो आपको ज़्यादा अच्छा लगता है वो आप अपनी लाइफ में अपना सकते हैं। तो नॉर्मल जो रोटी होती है पहले तो वो बना लीजिएगा। तेल की एक पतली परत इसके ऊपर आपने लगानी है, जिसे मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। अब यहाँ पे फोल्ड करने का जो तरीका है वो थोड़े से अलग है, पर सच्ची में आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे। तो पहला जो तरीका है उसमें हमें चाकू का यूज़ करना है। तो देखिए, चाकू लेना है, बस इस तरीके से ना आपने कट लगा देने हैं, जैसे कि आप मेरे हाथों को देख ही सकते हो। पतले पतले से बस आप इस तरीके से कट लगा दीजिएगा। ये तरीका सबसे आसान है लच्छा पराठा बनाने के लिए। बस आपने इस तरीके से हल्के हाथों से इसे रोल करना है। आप मेरे हाथों को ध्यान से देखिएगा, जैसे मैं रोल कर रही हूँ ना, बिल्कुल आपने ऐसे ही इसे रोल करते जाना है। इसके बाद में यहाँ पर इसे गोलाई में इस तरीके से मोड़ दीजिएगा। ये देखिए, आपका जो लच्छा पराठा है वो बिना मेहनत के बहुत आसान तरीके से बन गया है। अब इसे बेलते वक्त थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि आपने ना कड़े या कड़क हाथ से बिल्कुल नहीं बेलना है। अगर आप इसे कड़क हाथ से बेलोगे तो इसकी जो लेयर है या जो इसकी परतें होती हैं वो टूट जाया करती हैं। थोड़ा सा सूखा आटा आप ले सकते हो अगर आपको ऐसा लगता है कि चिपकता है तो। बस हल्के हाथों से आप चलाएंगे और ये देखिए आपका जो लच्छा पराठा है ये बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही आसान सा हैक है, इसे यूज़ करके देखिएगा।
अब अगला एक और यूज़फुल हैक बताती हूँ, ये भी आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। तो यहाँ फिर से हमने एक रोटी ली है, इसे बेलना है, जैसे कि नॉर्मल हम रोटियों को बेलते ही हैं। फिर से आप यहाँ पे तेल लगाइएगा, अच्छे से इसे फैला लीजिएगा। ये देखिए, जैसे मैंने आपको दिखाई रही हूँ। आप यहाँ पे रोटी बेलने का अलग एक और तरीका है। तो देखिए, रोटी को इस तरीके से, जैसे सीढ़ी वगैरह होती है ना, प्लेट वगैरह, इसे आपने जमाते जाना है। ये देखिए, हमने जो आटा लगाया है ना, वो थोड़ा सा गीला है, इसलिए यहाँ दिक्कत हो रही है। ये देखिए, इस तरीके से आप पकड़ेंगे ना तो आराम से ये प्लेट्स बनती जाती है। ये जो सेकंड वाला ट्रिक है ना, इससे पराठा तो बहुत अच्छा बनता है, पर प्लेट बनाने में ना काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग जाती है। बिगनर को ये ट्रिक पसंद नहीं आती है तो जो कंटिन्यू किचन में काम करते हैं उनको तो ये हैक बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। बट जो बिगनर वाले हैं ना, वो पहले वाले यूज़फुल ट्रिक को यूज़ कीजिएगा, वो ज़्यादा आसान है। इससे प्लेट आसानी से बन जाती है, काफ़ी सारी लेयर्स भी बनती है ये वाले हैक से। हमारे घर के जो बच्चे होते हैं ना, वो बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं, उन्हें ना हमेशा कुछ ना कुछ नया और अलग चाहिए होता है। तो आप ना इस तरीके से जो नॉर्मल पराठा है उसे आप बदल सकते हो। तो ये देखिए, यहाँ पे भी मैंने बिल्कुल हल्के हाथों से इसे चलाया है और जो पराठा है वो बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए, मैं बना के आपको दिखा रही हूँ, बन चुका है। अब एक और तीसरा तरीका जान लेते हैं, ये भी बहुत आसान है। तो यहाँ पे सिंपल हमने बस रोटी बनानी है, ये देखिए इस तरीके से, और हमने इस पर फिर से थोड़ा सा तेल लगाना है। तेल हम इसलिए लगाते हैं कि लेयर जो है वो आराम से हमें दिखे, ठीक है, इसलिए हमें तेल लगाना बहुत ज़रूरी है। आप यहाँ घी यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हो। ये देखिए, एक बीच में कट लगा लीजिएगा। अब आपने कभी अगर समोसा वगैरह बनाया है ना, तो बिल्कुल उस तरीके से गोल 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 आपने इसे घुमाते जाना है। ये देखिए, ट्रिंगल जैसा दिखेगा आपको, पर हाँ ये हल्के हाथों से आप घुमाओगे ना तो ये देखिए समोसे जैसा बन के रेडी हो चुका है। ये कुछ इस तरीके से दिखेगा आपको। अब आपने सिर्फ दबाना कैसा है ये देख लीजिए। देखिए दोनों तरफ से पकड़ेगा, हल्के से इसे प्रेस कीजिएगा। ये देखिए जैसे मैंने आपको दिखाया है, इससे भी जो लच्छा पराठा है वो बहुत आसानी से बन जाता है। अब आप नॉर्मल जैसे बेलते हैं वैसे इसे बेल लीजिएगा, बस हल्के हाथों का यूज़ कीजिएगा, कड़क हाथ से मत कीजिएगा, नहीं तो इसकी जो परतें हैं वो नहीं बनेगी और टूट जाएगी। फिर आपको होगी कि लच्छा पराठा ठीक से बना ही नहीं है। तो मैंने तीन तरीके आपको बताए हैं, तीनों में सबको जो अच्छा लगता है आप उस ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगनर हैं तो पहले वाले ट्रिक को यूज़ कीजिएगा, बहुत आसानी से पराठे बन जाते हैं। अच्छा, क्या आप भी गैस की बचत करना चाहते हो तो ये वाला हैक आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, जो कि पराठे के सेकने से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ तवा अच्छे से बढ़िया से प्री हीट है, यहाँ मैंने एक पराठा डाला है। अब ठीक है, अब है एक ही टाइम पे दो पराठे सेकेंगे कैसे, चलिए ये जान लेते हैं। तो मैंने इसे यहाँ पे फ्लिप कर लिया है।
अब ये पराठा लगभग आधा पक चुका है। अब यहाँ पर हमने तेल या घी नहीं डालना है। इसके साथ ही हमने क्या करना है, एक और पराठा हमने डालना है। अब पराठा बनाते वक्त हमेशा पराठे मेकर की ज़रूरत होती है या थोड़ा सा इसे दबाने की ज़रूरत होती है ताकि अच्छे से अंदर तक पके। पर अगर आप एक साथ दो पराठे बनाते हो तो आपको पराठा मेकर की ज़रूरत नहीं है, किसी चीज़ से आपको इसे दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इक्वल जो प्रेशर है वो सेकंड वाले पराठे पर जाता है। बस आप चमटे वगैरह से इस तरीके से चलाते रहिएगा। मुझे थोड़ी सी ना आदत है, इसलिए मैंने हाथों का यूज़ किया है। अगर आप बिगनर हैं तो हाथों का बिल्कुल यूज़ ना करें, क्योंकि तवा और रोटी दोनों ही बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं। तो अच्छे से मैंने इसे पलट लिए हैं, दोनों तरफ़ किससे हल्का हल्का सेक लिया है। इसके बाद में मैंने यहाँ पे तेल लगाया है और तेल लगाने के बाद ना आपने क्या करना है, डायरेक्ट इसे नहीं पलटना है। अगर आप इसे डायरेक्ट पलटने जाओगे ना तो जो तेल है वो तिड़क के हाथों वगैरह में लग जाता है। पहले पराठे पे आप इस तरीके से पलट दीजिएगा। इससे जो बहुत सारा तेल होता है ना वो एकदम तवे की सरफेस पे नहीं लगता है, क्योंकि बहुत सारे बिगनर की ये भी कंप्लेन होती है कि जैसे ही हम पराठा तेल में डालते हैं, तेल ना चटक के गर्म होके वो चेहरे पे लग जाता है, हाथों पे लग जाता है। आम सी बात है, जब ज़्यादा तेल पराठे पे जाएगा तो वो चटकता है। तो आप ना ये दो पराठे वाले हैक को यूज़ कर सकते हैं। दो फ़ायदे हैं, एक साथ दो पराठे पकेंगे। दूसरा, आपको पराठा बनाने के लिए पराठे मेकर की ज़रूरत नहीं है, गैस की तो बचत होती ही है। तो बहुत आसान से हैक मैंने आपको बताया है पराठे को बनाने से जुड़े हुए। इन्हें आप अपनी लाइफ में अपनाइए और जो पराठे बनाने की स्पीड है वो भी आपकी इंक्रीज होगी, पराठे भी न्यू बनेंगे आपके। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला हैक आपको पसंद आया होगा। चलिए लास्ट में हम देख लेते हैं कि क्या ये पराठे लच्छे पराठे जैसे बने हैं। तो देखिए यहाँ पर आप परतों को देख सकते हैं, आराम से आपको परतें नज़र आ रही होंगी।
देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।